नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके चैनल fire in India में। आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक नई चीज, एक ट्यूटोरियल सीरीज जो मैं आज से स्टार्ट कर रहा हूँ ऑप्शंस ट्रेडिंग में। जी हाँ, ये है option trading tutorial for beginners. तो मेरी ये छोटी सी कोशिश है मेरे उन व्यूअर्स के लिए जो मुझसे लगातार रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि Option trading में हम जीरो हैं, कृपया हमें बताइए कि क्या होता है Option trading, कैसे करते हैं उसे। तो ये मेनली उनके लिए है, लेकिन इसमें हो सकता है जो ऑलरेडी Option trading जानते हैं उनके लिए भी कुछ हो, क्योंकि मैं जब भी किसी का वीडियो देखता हूँ, खासकर महेश सर का, चाहे वो ऐसी भी जानकारी दे रहे हों जो मैं ऑलरेडी जानता हूँ, मैं फिर भी उसे पूरा देखता हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ नया सीखने को जरूर मिलता है। तो उसी उम्मीद के साथ अगर आप भी चाहें जो ऑलरेडी Option trading को जानते हैं, इसे पूरा देखिए, शायद कुछ नया सीखने को आज भी मिल जाए। तो आइए शुरू करते हैं अपना ट्यूटोरियल। शुरू करने से पहले मैं कुछ डिस्क्लेमर्स देना चाहूंगा। सबसे पहली बात, Option trading में रिवॉर्ड्स काफी अच्छे हैं, लेकिन रिस्क भी काफी हाई है। और इस बेसिस पे कि हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड, मैं ये कहना चाहूंगा कि nothing is guaranteed in share market and we all are responsible for our investments, losses, profits, everything. तो मैं अगर आपको कोई स्ट्रैटेजी बताऊं तो मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मैंने वो खुद ट्राई करी है और मैं शेयर कर रहा हूं अपना एक्सपीरियंस, इसलिए नहीं कि मैं कोई गारंटी लेके चल रहा हूं कि ये ऐसा होगा ही होगा। लेकिन हाँ, जो भी मैं strategies बताता हूँ वो साइंटिफिक होती हैं, उनके पीछे कुछ लॉजिक होता है, रिसर्च होती है, मेरे द्वारा ट्राइड होती हैं और टेस्टेड होती हैं। तो उन्हीं strategies को मैं आपके साथ अभी तक शेयर करता आया हूँ, स्टॉक से रिलेटेड, पैसों के पेड़ से रिलेटेड, और अब Option trading से रिलेटेड शेयर करूंगा। अब बात करते हैं कि आप इस ट्यूटोरियल से क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं Option trading के बेसिक सीखना। Option trading एक बहुत बड़ा फील्ड है जिसमें काफी कुछ होता है, काफी strategies होती हैं, काफी चीजें, डायनामिक्स होते हैं, अप्स एंड डाउन्स होते हैं, बहुत कुछ है। लेकिन मैं आपको सिखाने की कोशिश करूंगा बेसिक्स एक बहुत ही लेमैन टर्म स्टाइल में, क्योंकि ऐसा भी नहीं है कि Option trading बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज है। अगर आपको समझ में आ जाए, थोड़ा बहुत आपको ज्ञान है शेयर मार्केट का, नहीं भी है शायद, तो भी आप Option trading समझ सकते हैं। तो वही मेरी कोशिश रहेगी उसे as simple as possible way में आप लोगों को समझाना। तो मैं इसमें बात करूंगा वो मोस्ट कॉमनली यूज्ड टर्मिनोलॉजी जो हम Option trading में डे इन डे आउट देखते हैं। जब हम खुद ट्रेडिंग करेंगे तो क्या-क्या टर्मिनोलॉजीज हमारे सामने आएंगी, उसके बारे में मैं बात करूंगा इन ट्यूटोरियल्स में। फिर मैं आपसे बात करूंगा कि Option trading में रिस्क्स क्या हैं, रिवॉर्ड्स क्या हैं। ऐसा नहीं है कि मैं आपको अंधा रिस्क लेने के लिए कहूंगा, मैं आपको क्लियरली बताऊंगा कि अगर आप इस स्ट्रेटजी से इन्वेस्ट कर रहे हैं तो क्या रिस्क होगा, किस मार्केट कंडीशन में आपको इन्वेस्ट करना है, वो सारी चीजें मैं आपसे शेयर करूंगा। और उसके रिवॉर्ड्स क्या होंगे, मतलब आप कितना प्रॉफिट कमा पाएंगे, वो मैं आपसे शेयर करूंगा।
तो उसी के बेसिस पे मैंने कुछ strategies बनाई हैं जो मैं ऑलरेडी इस महीने से स्टार्ट किया है अपने वाइफ के अकाउंट में। तो वो एक है, प्लस मैं आगे और भी बनाऊंगा, तो वो मैं आपसे शेयर करने वाला हूं कि वो strategies क्या हैं, आप कैसे यूज कर सकते हैं Option trading में प्रॉफिट कमाने के लिए। और आपको डिटेल में Option trading सीखनी है तो आप बिंदास जाइए ज़ीरोधा के Varsity वेबसाइट या फिर एप्लीकेशन में। ज़ीरोधा इसे फ्री में अवेलेबल कराता है, तो आपको कोई पैसे नहीं देने हैं, आपको ऑलरेडी ज़ीरोधा का अकाउंट नहीं होना चाहिए। सिंपली ये इस लिंक पर आप जाएंगे, ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो कोई भी इस लिंक को खोल सकता है और पूरी इन्फॉर्मेशन जो अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट है और काफ़ी अच्छी डिटेल्स में और अच्छी तरह समझाया गया है। तो मैं जो समझाऊंगा वो बेसिक्स होंगे, सब कुछ मैं आपको वीडियो में समझा नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि काफ़ी वास्ट फील्ड है। तो लो, जो लोग डिटेल में और जानना चाहते हैं और जो बेसिक्स भी सीख रहे हैं, प्लीज़ इस वेबसाइट को ज़रूर रेफर कीजिए, काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी और आपकी ज्ञान में काफ़ी बढ़ोतरी होगी। क्योंकि याद रखिए, ये आप सिर्फ एक मिनट के लिए या एक घंटे के इस ट्रेडिंग के लिए नहीं सीख रहे हैं, ये आप एक लाइफ टाइम के लिए चीज़ सीख रहे हैं। तो जितना अच्छे से सीखेंगे उतना आपको फायदा होगा। तो you know quick shortcut मारने की कोशिश ना करें। मैंने खुद नहीं शॉर्टकट मारे, मैंने सब चीज़ें अच्छे से सीखी, उसके बाद ही मैं Option trading में आया। क्योंकि जो चीज़ मुझे समझ में नहीं आती मैं उसे स्टार्ट करता नहीं हूँ जब तक कि मैं उसे अच्छे से रिसर्च ना कर लूँ, अच्छे से समझ ना लूँ। तो मैं आपसे भी यही उम्मीद करूंगा कि आप भी अच्छे से इसे समझ लें और जान लें, तब स्टार्ट करें। आपको कोई क्वेश्चंस हो तो प्लीज़ कमेंट्स में आप बिंदास पूछिए। मैं अपना ईमेल एड्रेस भी आपसे शेयर कर दूंगा, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं डाउट्स क्लियर कराने के लिए। मैं प्रॉमिस नहीं कर सकता कि हर एक कमेंट का जवाब दे पाऊंगा या हर एक ईमेल का जवाब दे पाऊंगा, लेकिन मैं पूरी कोशिश करता हूं जितने कमेंट जितने ईमेल्स का जवाब दे पाऊं दे सकूं। ट्यूटोरियल स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक रिव्यू दिखाना चाहता हूं उन रिजल्ट्स का जो मैंने इस महीने स्ट्रैटेजी स्टार्ट करी अपने वाइफ के अकाउंट में, उसमें क्या रिजल्ट्स आए हैं अभी तक, तो आइए उसे देख लेते हैं। तो बहुत डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा, एक एक कॉलम को नहीं समझाऊंगा, वो आगे आगे के ट्यूटोरियल में आएगा जो मैं नेक्स्ट कपल ऑफ videos बनाऊंगा उसमें। आज के वीडियो में इसमें डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन कुछ पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूं ताकि आप समझ सके कि इस ट्यूटोरियल का आपको फायदा होने वाला है, किस तरह का फायदा आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो आप यहाँ देखिए, मैंने इस स्ट्रेटेजी को स्टार्ट किया था सिक्स जैन 2021 इस साल, और अभी तक मैंने कुछ ट्रेड्स ले लिए हैं। ट्रेड्स की डिटेल्स में मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन मैंने जो प्रॉफिट बुक कर लिया है वो है 4388 विद इन दिस मंथ। अब इस प्रॉफिट को मैं कंपेयर करता हूं, अगर हमने ये पैसा जो कि मेरा है 2,50,000 इस स्ट्रेटजी में जो मैंने लगाया है उसे एफडी में डाला होता तो मेरे रिटर्न्स क्या होते कंपेरेटिवली। तो एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट अभी लगभग 5.5% चल रहा है ज़्यादातर बैंकों में, तो उससे हमें एनुअल इंटरेस्ट मिलता 13,750 इस ढाई लाख रुपए पे, और उसे अगर हम मंथली में कन्वर्ट कर दें 12 से डिवाइड करके तो वो आता है 1,146। तो ऑफ कोर्स एफडी में आपको एक बार लगाना होता है, उसके बाद आप बिंदास चिल मारिए और आपके पैसे अपने आप you know ये गारंटीड रिटर्न्स हैं जो आपको मिलेंगे। लेकिन Option trading में आपको ट्रेड करना पड़ेगा, उसको समझना पड़ेगा, रिस्क को समझना पड़ेगा, रिवॉर्ड्स को समझना पड़ेगा, उसके बाद आप करेंगे। यहाँ कंपेयर करिए इस 1146 को 4388 से। तो अगर हम इस 4388 का हाफ भी कमा लेते हैं किसी महीने में, क्योंकि कई बार you know ups and downs चलते हैं, हमें strategies में चेंज करने पड़ते हैं, तो प्रॉफिट्स नीचे भी जा सकते हैं। तो अगर हम हाफ भी मान के चलते हैं तो भी आप देखेंगे एफडी का ऑलमोस्ट डबल आप कमा रहे हैं। तो ये है पावर Option trading की। ऑफ कोर्स हम इससे ज्यादा भी कमा सकते हैं, लेकिन ये है you know minimum risk लेके जो मैंने स्ट्रेटजी बनाई है उसके हिसाब से ट्रेड करके। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा टाइप ऑफ ऑप्शंस। तो आज के ट्यूटोरियल में मैं मेनली फोकस करने वाला हूं टर्मिनोलॉजीज पे, ताकि आपको टर्मिनोलॉजीज समझ में आ जाए Option trading की। उसके बाद मैं नेक्स्ट में बात करूंगा आगे की, ठीक है। तो टर्मिनोलॉजी में स्टार्ट करते हैं। तो टाइप ऑफ ऑप्शंस में हमारे पास दो चीजें होती हैं, एक होता है कॉल ऑप्शन, एक होता है पुट ऑप्शन। तो मैं आपको कॉल ऑप्शन को अच्छे से समझाऊंगा और उसके बेसिस पे पुट ऑप्शन आप अपने आप समझ जाएंगे, because ज्यादा you know terminology में तो कोई डिफरेंस है नहीं, सिर्फ ये है कि कॉल ऑप्शन का ऑपोजिट होता है पुट ऑप्शन। वो किस तरह होता है वो मैं आपको जब चार्ट दिखाऊंगा NSE की वेबसाइट पे आपको खुद समझ में आ जाएगा। तो बाकी टर्मिनोलॉजी सीख लेते हैं। What is call option? अगर मैं एक लेमैन डेफिनेशन में इसको डिफाइन करूं तो वो है call option is a contract between a buyer and a seller for an underlying security. तो मैंने कुछ हाईलाइट कर दिए हैं चीजें जो जो नए टर्म्स आ रहे हैं। बायर क्या होता है, सेलर क्या होता है और अंडरलाइंग सिक्योरिटी क्या होती है कॉन्ट्रैक्ट में, कॉल ऑप्शन में। अंडरलाइन अंडरलाइंग सिक्योरिटी होती है, आप you know अलग अलग चीजों में Option trading कर सकते हैं, जैसे कि option chain of stocks, Reliance के और एयरटेल के और काफी सारे और बहुत सारे स्टॉक्स हैं। उसके अलावा आप इंडेक्सेस में कर सकते हैं जिसमें निफ्टी, बैंक निफ्टी और रिसेंटली फिन निफ्टी, फाइनेंशियल निफ्टी भी ऐड हो गया है। तो ये होती है अंडरलाइंग सिक्योरिटी। तो आप जिस सिक्योरिटी को पकड़ रहे हैं ट्रेड करने के लिए वो होगी आपकी अंडरलाइंग सिक्योरिटी। अब बायर और सेलर क्या है, तो मैंने दो कैरेक्टर्स यहाँ पे डाले हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड में है हमारे बायर जी और राइट हैंड साइड में है हमारे सेलर जी। तो बायर, जब एक कॉल ऑप्शन की बात होती है, एक बायर वो होता है जो स्पेकुलेट करता है कि price of the instrument, you know underlying security, like for example Nifty में अगर वो आ, देखना चाहता है तो उसके हिसाब से निफ्टी का प्राइस उसके स्ट्राइक प्राइस से ऊपर चला जाएगा बिफोर एक्सपायरी। कुछ नए और टर्म्स इंट्रोड्यूस हो गए हैं, स्ट्राइक प्राइस और एक्सपायरी। तो बायर ये सोचता है कि आज जो भी प्राइस है, अगर मैं एक पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस को चूज करूं, अभी मैं डिफाइन करूंगा स्ट्राइक प्राइस को, तो एक्सपायरी डेट तक वो प्राइस स्ट्राइक प्राइस को क्रॉस कर जाएगा और तब बायर को प्रॉफिट होता है।
इन अ नटशेल बहुत अलग टाइप के प्रॉफिट्स भी होते हैं, प्रीमियम्स पे जो मेनली गेम चलता है वो होता है, लेकिन इन द सिंपलेस्ट डेफिनेशन इस तरह से प्रॉफिट होता है। एक बायर स्ट्राइक प्राइस को चूज करता है अपने ट्रेड के लिए और एक एक्सपायरी को चूज करता है। तो अब इन दो टर्म्स को समझ लेते हैं। उससे पहले सेलर का क्या है, तो बायर का तो हो गया अप जाएगा प्राइस, सेलर का पर्सपेक्टिव होता है वो ये स्पेकुलेट करता है कि इसका ऑपोजिट होगा जो बायर ने स्पेकुलेट किया है, यानी कि प्राइस स्ट्राइक प्राइस से ऊपर नहीं जाएगा, उससे नीचे ही रहेगा, इसलिए वो सेलर उस कॉन्ट्रैक्ट को सेल कर रहा है उस स्पेकुलेशन के साथ। ठीक है, तो दोनों के ऑपोजिट पर्सपेक्टिव होते हैं। तो अब हम समझते हैं एक्सपायरी। एक्सपायरी का मतलब क्या है, क्या होती है एक्सपायरी ऑप्शंस में? ये वो डेट है जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो जाएगा। जो बायर और सेलर के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, ऐसे कोई रिटन कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है स्टैम्प पेपर पे, सिंपली आप जब ट्रेड करते हैं Option trading में वो एक कॉन्ट्रैक्ट कहलाता है। तो वो जिस दिन एक्सपायर होगा उसको कहते हैं एक्सपायरी डेट। अब एक्सपायरी डेट में थोड़ा और जानते हैं क्योंकि उसमें अलग-अलग चीजें हैं। एक तो होता है वीकली एक्सपायरी, तो निफ्टी, बैंक निफ्टी, मैं इन दोनों पे ही मेनली फोकस करूंगा, निफ्टी, बैंक निफ्टी, क्योंकि उन्हीं में मैं खुद ट्रेड करता हूँ। तो वीकली एक्सपायरी होती है इन दोनों में, निफ्टी और बैंक निफ्टी में, और मंथली एक्सपायरी होती है निफ्टी, बैंक निफ्टी में। साथ ही स्टॉक्स में सिर्फ मंथली एक्सपायरी होती है फिलहाल। ओके, हो सकता है आगे जाके स्टॉक्स में भी वीकली एक्सपायरी आ जाए। तो अगर हम मंथली की बात करें, monthly option contract expire on the last Thursday of the expiry month. तो अगर हम जनवरी की बात करें, इस साल 2021 में जनवरी का लास्ट थर्सडे है 28 जनवरी को, तो जो मंथली एक्सपायरी होगी वो 28 जनवरी को होगी, जो भी लास्ट थर्सडे होता है। और वीकली एक्सपायरी होती है every Thursday of the week, तो हर हफ्ते जो थर्सडे आएगा उस दिन एक्सपायरी होगी वीकली एक्सपायरी कॉन्ट्रैक्ट्स की। लेकिन हो सकता है कई बार छुट्टी हो थर्सडे को, you know, आ, कोई पब्लिक हॉलिडे हो, तो उसमें क्या होगा, जो भी उससे प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन होगा, हो सकता है वेंसडे को भी छुट्टी हो, तो ट्यूसडे की एक्सपायरी हो जाएगी। तो यूजुअली थर्सडे को होती है, लेकिन छुट्टी की वजह से वो प्रीपोन हो जाती है, पोस्टपोन नहीं होती, यानी कि फ्राइडे को एक्सपायर होगा, वो हमेशा प्रीपोन होती है। नेक्स्ट मैं बात करूंगा स्ट्राइक प्राइस की, जो मैंने थोड़ी देर पहले मेंशन किया था। उसको समझने से पहले एक और डेफिनेशन है स्पॉट प्राइस। स्पॉट प्राइस क्या होता है? जैसे मैं आज मार्केट चेक कर रहा हूं तो अभी जो मार्केट का प्राइस है वो कहलाएगा स्पॉट प्राइस, करंट प्राइस, ठीक है। और स्ट्राइक प्राइस वो प्राइस है जो मैं चूज कर रहा हूं अपने स्पेकुलेशन के हिसाब से कि मुझे लगता है निफ्टी 15,000 जाने वाला है एक महीने में, तो मेरा स्ट्राइक प्राइस हो गया 15,000 और मेरा एक्सपायरी हो गया, क्योंकि मैं एक महीना सोच रहा हूं तो अगले फरवरी का रखूंगा, तो लास्ट थर्सडे ऑफ फरवरी की एक्सपायरी मैं चूज करूंगा। अब कुछ और टर्म्स आपको बता दूं। एक होता है प्रीमियम। तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट, ये जो Option trading हो रही है बायर और सेलर के बीच में, किस प्राइस पे हो रही है, उस प्राइस को कहते हैं प्रीमियम। एक लॉट का जो प्रीमियम होता है अंडरलाइंग सिक्योरिटी, यानी कि निफ्टी या बैंक निफ्टी को का एक लॉट का जो प्राइस होता है वो होता है प्रीमियम उस समय का। और प्रीमियम चेंज होता रहता है, अप एंड डाउन ऐसे ऐसे चलता है। जैसे स्टॉक का प्राइस अप एंड डाउन होता रहता है, प्रीमियम भी अप एंड डाउन होता रहता है। इनफैक्ट प्रीमियम में तो काफी ज्यादा स्विंग्स आते हैं, you know, एक ही दिन में 20% ऊपर चला गया, 20% नीचे चला गया, तो उस तरह के।
तो अब मैंने पिछली डेफिनेशन में, प्रीमियम के डेफिनेशन में एक लॉट की बात करी। तो लॉट क्या होता है? तो ये जो सिक्योरिटीज हैं निफ्टी, बैंक निफ्टी, इनके लॉट्स प्री डिफाइंड लॉट्स होते हैं। तो निफ्टी का लॉट है 75, यानी कि ये वो मिनिमम क्वांटिटी है जिसमें आपको, जितने आपको खरीदने पड़ेंगे अगर आप एक बायर हैं उस कॉन्ट्रैक्ट के। तो निफ्टी की है 75 और बैंक निफ्टी की है 25। आप इसके मल्टीपल में खरीद सकते हैं। अगर आपको दो लॉट्स खरीदने हैं तो आप बैंक निफ्टी में खरीद रहे हैं तो 50 का, तो ऐसे 25, 50, 75 ऐसे आप खरीदते हैं। इसके अलावा भी कई सारी टर्मिनोलॉजीज हैं, I T M, O T M, A T M, यह है in the money, out of the money, at the money. एक होता है इंट्रिंसिक वैल्यू, टाइम वैल्यू। तो अगर आपको ज़्यादा जानकारी में ये चीज़ें जाननी है, क्योंकि जो मैं strategies बताऊंगा इसमें ये I T M, O T M, A T M तो थोड़ा बहुत काम आएंगे, लेकिन इंट्रिंसिक वैल्यू, टाइम वैल्यू मैं इतने डिटेल में आपको कोई चीज़ें नहीं बताऊंगा। तो आप you know इस वेबसाइट पे जा सकते हैं जो मैंने यहाँ लिंक दिया है, इस लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। मैं आप, इनफैक्ट आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे सारी डेफिनेशंस अवेलेबल हैं बहुत ही आसानी से समझने वाली लैंग्वेज में। तो इस वेबसाइट को जस्ट मैंने गूगल किया कि Option trading की डेफिनेशंस के लिए, और मुझे ये वेबसाइट मिल गई और इसमें डेफिनेशंस जो मेरे को दिखाई दी काफ़ी आसान है समझने में और बहुत सारी you know फालतू डेफिनेशंस नहीं है, वो ही हैं जो मोस्टली यूज होती हैं, इसलिए मैं ये वाला लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप इसमें से वेबसाइट से डेफिनेशंस जान सकते हैं कि क्या चीज़ क्या होती है। मैं आपको बोर नहीं करूंगा इस वीडियो में, क्योंकि मैं जैसा कि मैंने कहा कि सब कुछ वीडियो में सिखाना इतना आसान नहीं है और वीडियो भी बोरिंग हो जाती है, लंबी हो जाती है, इसलिए आप इस वेबसाइट पे जाके डेफिनेशन सीख सकते हैं। जो बेसिक डेफिनेशंस हैं, मोस्ट कॉमनली यूज्ड डेफिनेशन है, वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। Now let's go to NSE's option chain page. अब ये डेफिनेशंस मैंने आपको सारी बता दी। अब जो NSE का Option chain का पेज है, जहां से हम ये डिटेल्स देखते हैं कि you know Nifty का भी क्या करंट प्राइस चल रहा है, spot price, strike price and expiries, all those thing, Nifty, bank Nifty या किसी स्टॉक का, उस पेज पे चलते हैं और आपको बताता हूँ वहां हम कैसे रीड करते हैं उस पेज को, क्या क्या इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। यह है वो NSE का पेज, मैंने शायद निफ्टी बोला पहले, सॉरी, NSE India website का पेज जहां पे ये Option chain का डिटेल्स अवेलेबल है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अगर हम टॉप में देखें, यहाँ से हम चूज कर सकते हैं कि हम किसका प्राइस देखना चाहते हैं, निफ्टी का, बैंक निफ्टी का या फिन निफ्टी का, या फिर आप चाहें तो किसी स्टॉक का देख सकते हैं यहाँ से चूज करके। अगर आपने यहाँ कुछ चेंज किया है तो गो दबा के वो चेंज हो जाएगा। फिलहाल मैंने निफ्टी का खोला हुआ है। और साथ में आप एक्सपायरी डेट भी चूज कर सकते हैं कि इस पर्टिकुलर एक्सपायरी डेट का मुझे दिखाइए। बट बेसिकली अगर आप सिर्फ निफ्टी, इस जो मैं लिंक आपको दूंगा, आप जिस पेज पे लैंड करेंगे वो निफ्टी का डिटेल्स होंगी। तो इस चार्ट को आप देखते हैं, मैं फुल स्क्रीन व्यू कर दूं जरा इसका।
तो यहाँ पे काफ़ी सारे कॉलम्स हैं, सारे कॉलम्स के बारे में आपको जानकारी होना ज़रूरी नहीं है, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है मेरे हिसाब से जो मेरी strategies में यूज़ होंगे। तो जो इंपॉर्टेंट है वो मैं बता दूँ। तो ये है यहाँ पे बीच में देखिए स्ट्राइक प्राइस, जो मैंने थोड़ी देर पहले बताया, जो बायर स्पेकुलेट करता है कि इस स्ट्राइक प्राइस पे जाके आ, मुझे लगता है यहाँ जाने वाला है ऊपर या फिर नीचे, you know call के केस में वो ऊपर का स्ट्राइक प्राइस स्पेकुलेट करता है और अगर उसे लगता है स्टॉक फॉल हो रहा है तो वो पुट का स्ट्राइक प्राइस स्पेकुलेट करता है। लेकिन स्ट्राइक प्राइस आप बीच में देख सकते हैं और प्रीमियम्स और बाकी डेटा कॉल्स के अवेलेबल है लेफ्ट हैंड साइड में और पुट के अवेलेबल है राइट हैंड साइड में। तो मैं स्क्रॉल डाउन करूं तो आप देखेंगे यहाँ पे नीचे जाते जाते यहाँ पे कलर चेंज हो गया। तो बेसिकली ये जो ऊपर का कलर है लाइट येलोइश और क्रीमिश कलर, ये है इन द मनी, यानी कि ये कॉल में अगर हम स्ट्राइक प्राइस पे खरीदते हैं कोई कॉल, वो ऑलरेडी इन द मनी है, यानी कि हमें प्रॉफिट में चल रही है वो। और नीचे का है आउट ऑफ द मनी, ये लाइन जहां पे है वो है एट द मनी, ठीक है। तो इनकी डिटेल्स आपको और अच्छे से समझाऊंगा जब मैं उस strategies की बात करूंगा। लेकिन यहाँ पे देखिए आप आ, सीधा एलटीपी पे आ जाएं, जो जो सो जो मैंने प्रीमियम आपको बताया था वो ये है एलटीपी, लास्ट ट्रेडिंग प्राइस या लास्ट ट्रेडिंग प्रीमियम कह लीजिए इस स्ट्राइक प्राइस का। तो सबसे पहले हम इस टेबल में देखते हैं स्ट्राइक प्राइस को। तो निफ्टी अभी अगर मैं टॉप में जाऊं तो आप यहाँ देख सकते हैं ये है निफ्टी का लास्ट क्लोज प्राइस। अगर आप इसे लाइव मार्केट में देख रहे हैं तो ये होगा उसका spot price, current market price, ठीक है। तो 14,371 पे वो बंद हुआ था लास्ट, इसलिए यहाँ पे आप 14,350 के और 14,400 के बीच में देख रहे हैं इस लाइन को। तो निफ्टी में क्या है, हर एक 50 का सीक्वेंस चलता है, लाइक 350 के बाद 400, 400 के बाद 450। तो अलग-अलग स्टॉक्स में, बैंक निफ्टी में अलग-अलग चीजों में अलग-अलग रेंजेस होती हैं, ठीक है। बैंक निफ्टी में लाइक 100 की रेंज होती है, निफ्टी में यहाँ देख रहे हैं ऑलरेडी 50 की रेंज है। तो ऐसे ऐसे अलग-अलग की अलग-अलग रेंज होती है। तो ये हो गया आपका स्ट्राइक प्राइस, ये एलटीपी हो गया आपका। ये ठीक से अलाइन नहीं हो रहे हैं ऊपर से, मैं वापस नॉर्मल व्यू में जाता हूँ। हाँ, अब देखिए इसे, तो एलटीपी में आपको दिख जाएगा जो प्रीमियम है। आ, मैं वहाँ एट द मनी वाले रेंज पे चले जाता हूँ। यहाँ पे आप देखिए ये प्रीमियम, अगर हम 14,400 का स्ट्राइक प्राइस की बात करें तो उसका प्रीमियम है एक सौ पच्चीस रुपये दस पैसे। ये है उसका प्रीमियम एक लॉट का, ठीक है। तो अगर आप एक लॉट खरीदेंगे तो one hundred twenty five rupees ten पैसा इंटू सेवेंटी फाइव आपको देना होगा। अगेन मैं इसको अगले ट्यूटोरियल में डिटेल्स में बताऊंगा। फिलहाल ये है आपका प्रीमियम, ये है आपका स्ट्राइक प्राइस, और लेफ्ट हैंड साइड है आपके कॉल्स, राइट हैंड साइड है आपके पुट्स, यानी कि जब आप स्पेकुलेट कर रहे हैं कि मार्केट नीचे जाने वाला है तो आप पुट में ट्रेड करते हैं, जब आप स्पेकुलेट कर रहे हैं कि मार्केट ऊपर जाने वाला है तो आप कॉल में ट्रेड करते हैं।
तो दोस्तों, आपने देखा होगा कि कभी कभी ये ओवरवेलमिंग लगता है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगता है, लेकिन है बहुत सिंपल। एक बार आप समझ जाएंगे इसको, आप होमवर्क कीजिए अपना, Varsity पे जाइए, वहाँ पढ़िए, और जो मैंने आपको डेफिनेशन वाला पेज दे रहा हूँ वहाँ से डेफिनेशन पढ़ लीजिए। बाकी आ, मैं आपके लिए और इन्फॉर्मेशन लेकर आऊँगा नेक्स्ट videos में। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड एंड मैं आपसे जल्दी ही मिलूंगा। Thank you दोस्तों, बाय बाय।